जय हिंद दोस्तों, welcome to VIP civil Guru. तो गाइज एक बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी निकल के आ रही है सिविल इंजीनियर्स के लिए। ये एक्चुअली में सिविल इंजीनियर्स हैं आप या मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल, इलेक्ट्रॉनिक्स वाले हैं, सभी के लिए यहाँ पे ये अपॉर्चुनिटी होने वाली है। यहाँ पे बात करें सिविल इंजीनियर्स के लिए तो ये आप लोग की है iffco. iffco का नाम आप लोगों ने सुना होगा, तो iffco के बारे में देख लीजिए। iffco की अगर हम फुल फॉर्म की बात करें तो iffco होता है आप लोग का Indian farmers fertilisers cooperative limited. इसकी तरफ से आप लोग का रिक्रूटमेंट निकल के आ रहा है सिविल, मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल, इलेक्ट्रॉनिक्स वालों के लिए। यहाँ पे बात करें तो इनका जो आप लोग का iffco जो का जो हेड ऑफिस है, डिस्ट्रिक्ट सेंटर आप लोग का बात करें तो साकेत प्लेस न्यू दिल्ली में। यहाँ पर इन्होंने जो है एक आ, अपना ग्रेजुएट इंजीनियर्स के लिए अप्रेंटिसशिप का जो है आप लोग का प्रोग्राम लॉन्च किया है। तो इसके बारे में मैं आप लोगों को बता दूं, सबसे पहले क्वालिफिकेशंस की बात कर लो, बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी। सैलरी की बात करें यहाँ पर आप लोगों को थर्टी फाइव थाउजेंड सैलरी मिलने वाली पर मंथ, तो ये बहुत अच्छी चीज़ है यार। अप्रेंटिसशिप है नो डाउट, हाँ ये बात कह सकते हैं कि वन ईयर के लिए आप लोग की ये होने वाली है, वन ईयर का इसमें आप लोग का टाइम पीरियड रहेगा। लेकिन बहुत बार देखा जाता है जब आप लोग का परफॉर्मेंस बहुत अच्छा रहता है तो आप लोग को ये परमानेंट भी कर देते हैं। और iffco जैसी कंपनी का आप लोग के पास अगर अप्रेंटिसशिप है तो आप अगर कहीं पे अप्लाई करते हो तो उसका जो रेफरेंस रहेगा तो वो बहुत आप लोग का जो है काम करने वाला है फ्यूचर में। कई बार होता है हमको नहीं सर हम अप्रेंटिसशिप क्यों करें, तो देख लो यार, अगर आप लोग कर सकते हो तो वेल एंड गुड, अच्छी है। एक बार आप लोगों को इसका बता देता हूँ क्या है, अगर आप लोग को लगे बेस्ट तो आप लोग जरूर इसको एक बार ट्राई कीजिएगा, है ना। चलिए यहाँ पे देखिए, सबसे पहले इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पे हूँ मैं। यहाँ पे क्वालिफिकेशंस की बात कर लें तो इन्होंने बोला फोर ईयर का आप लोग के पास जो है वो डिग्री होनी चाहिए, ठीक है, जो आप लोग की गवर्नमेंट से जो अप्रूव्ड यूनिवर्सिटी है उनके थ्रू। यहाँ पे बोला केमिकल में, मैकेनिकल में, इलेक्ट्रिकल में, साथ में इन्होंने बोला इंस्ट्रूमेंटेशन में, इलेक्ट्रॉनिक्स में और सिविल में। सिविल वालों के लिए भी इन्होंने यहाँ पे बोला। इसके बाद इन्होंने बोला है कि आप लोग अगर जनरल ओबीसी के कैंडिडेट हैं तो आप लोग के पास सिक्सटी परसेंट मार्क्स आप लोग के होने चाहिए। एस सी एस टी के हैं तो आप लोग के पास मिनिमम फिफ्टी फाइव परसेंट मार्क्स आप लोग के टोटल एग्रीगेट होने चाहिए। साथ में इन्होंने एक और पॉइंट मेंशन किया है, अगर आप टू थाउजेंड ट्वेंटी वन के पास आउट हैं या उसके बाद के पास आउट हैं, यहाँ पे बोला twenty two thousand twenty one और उसके बाद के अगर हैं तभी आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। किसी वजह से अगर आपका फाइनल सेमेस्टर का रिजल्ट जो है वो रुका हुआ और अगर वो अगस्त तक आ जाता है, अगस्त टू थाउजेंड ट्वेंटी फोर तक, आपको लगता है कि अगस्त टू थाउजेंड ट्वेंटी फोर तक आ जाएगा, तो आप डेफिनेटली इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। जैसा कि मैंने यहाँ पे आप लोगों को बताया, एक और पॉइंट उन्होंने मेंशन करा कि अगर आपने पहले कहीं पे अप्रेंटिसशिप कर रखी है तो आप उसके फिर इसके लिए एलिजिबल नहीं है, आपने पहले अगर कहीं की हुई है, ठीक है। अपर एज लिमिट की बात करें तो थर्टी ईयर्स आप लोग की होनी चाहिए। यहाँ पे आप लोगों को बोला गया फाइव ईयर का एस सी एस टी वालों के लिए एज रिलैक्सेशन और थ्री ईयर का जो है वो ओबीसी वालों के लिए जो है आप लोग का है, जैसा एज पर इंडियन गवर्नमेंट रहता है वैसे यहाँ पे भी मेंशन किया गया। लोकेशन की बात करें, इन्होंने बोला पैन इंडिया, कहीं पे भी आप लोग का जो है जो है आप लोग को इसकी ट्रेनिंग प्रोवाइड कराई जा सकती है ऑल ओवर द इंडिया, इन्होंने यहाँ पे ये मेंशन किया हुआ है। ट्रेनिंग पीरियड की बात करें, जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया, इन्होंने साफ साफ बोला है कि वन ईयर का आप लोग का जो है वो ट्रेनिंग पीरियड होने वाला है।
इसके साथ ही गाइज आगे हम लोग बात करें अपना स्टाइपेंड, जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया कितना स्टाइपेंड मिलने वाला है, तो यहाँ पे साफ-साफ इन्होंने मैं किया हुआ है कि थर्टी फाइव थाउजेंड पर मंथ का आप लोगों को स्टाइपेंड मिलने वाला है एक साल तक। तो बहुत कुछ सीखने को मिलेगा यार, बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है अगर आप देख लो। लोकेशन मैं बता दूंगा कि कहाँ कहाँ पर आप लोग इसको देख सकते हैं, ठीक है। सिलेक्शन प्रोसीजर की बात करें तो इन्होंने बोला है कि कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट आप लोग ये लेंगे, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट लेंगे, तो इसमें जो ऑनलाइन टेस्ट होगा वो ओपन इन्वायरमेंट में होगा। अब ओपन इन्वायरमेंट का क्या मतलब होता है, तो ओपन इन्वायरमेंट का मतलब है कि ये जो पहला टेस्ट है इनका प्रिलिमिनरी टेस्ट, वो आप अपने रिसोर्सेज से दे पाओगे, अपने घर से दे पाओगे, अपने लैपटॉप, कंप्यूटर, मोबाइल, आप जिससे चाहो उससे आप लोग दे सकते हो, ठीक है। ये आप लोग का ओपन इन्वायरमेंट होता है। इसके बाद जो इस पहले टेस्ट को पास करेंगे उनके लिए इन्होंने यहाँ पे दूसरा टेस्ट भी रखा है। यहाँ पे बोला जो प्रिलिमिनरी टेस्ट पास कर लेंगे उनको फाइनल जो है ऑनलाइन टेस्ट के लिए बुलाया जाएगा, जो कि कंट्रोल इन्वायरमेंट में होगा। कंट्रोल इन्वायरमेंट का मतलब है कि इन्होंने सेंटर जो है अलॉट किए होंगे और उन सेंटर्स पे आपका एग्जाम होगा। अब सेंटर कहाँ पे होने वाले हैं तो सेंटर्स आप लोग एक बार देख लीजिएगा इनकी वेबसाइट पे भी। वैसे इन्होंने मेंशन किया हुआ है यहाँ पे अहमदाबाद, बेंगलोर, भुवनेश्वर, चंडीगढ़, चेन्नई, देहरादून, दिल्ली एनसीआर होने वाला है, हैदराबाद, इंदौर, जयपुर, कोलकाता, लखनऊ, मुंबई, पटना, ये आप लोग के जो हैं वो सेंटर होने वाले हैं, ठीक है। तो देख लो यार, अगर आप इनके आसपास हो तो आप चाहो तो देख सकते हो, क्योंकि एग्जाम के बेस पे ले रहे हैं, ऐसा नहीं थर्टी फाइव थाउजेंड स्टाइपेंड दे रहे हैं, जनरली देते नहीं है इतना अच्छा स्टाइपेंड आप लोगों को ये मिलने वाला है। उसके बाद कैंडिडेट को जो है आप लोग का शॉर्ट लिस्ट किया जाएगा, जो आप लोग का उसके बाद फाइनल टेस्ट जो है एक पर्सनल इंटरव्यू भी ये कराने वाले हैं। जो टेस्ट, जो कैंडिडेट शॉर्ट लिस्ट होकर आएंगे एग्जाम के बाद उनका जो है एक पीआई भी लेंगे, पर्सनल इंटरव्यू भी लेंगे, ठीक है। मेडिकल टेस्ट होगा, मेडिकल टेस्ट नॉर्मली आप लोग का यहाँ पे होने वाला फाइनल सिलेक्शन के कैसे अप्लाई करना है वो जो है आप लोग को मैं इसका जो लिंक है वो आप लोग को मैं प्रोवाइड करा दूंगा। यहाँ पे देखो ये ऑफिशियल वेबसाइट पे है इनकी, तो यहाँ पे साफ-साफ आप लोगों को मिल जाएगा। अगर आप नए यूजर हैं तो आप लोगों को पहले रजिस्टर करना पड़ेगा, और अगर आपने रजिस्टर कर लिया तो फिर आपको फॉर्म में लॉगिन करना पड़ेगा। हाँ, फीस किसी भी तरह की नहीं है, कोई भी फी आप लोगों को पे नहीं करनी है इसमें। ये बहुत अच्छी चीज़ है कि कोई फीस भी पे नहीं करनी पड़ रही है यार, ठीक है। लास्ट डेट की बात करें तो इन्होंने साफ-साफ मेंशन किया हुआ आपका थर्टी फर्स्ट जुलाई जो है वो आप लोग की लास्ट डेट होने वाली। इससे पहले पहले आप लोग जो है अप्लाई कर सकते हो। देख लो ट्राई करके, अगर आप इन सेंटर्स के आसपास अगर आते हैं तो आप अप्लाई कर लीजिए। प्लस आपको कोई एग्जाम फीस भी नहीं पे करनी है, और अगर अच्छी अपॉर्चुनिटी है एक साल तक आप लोग को अच्छा इन्वायरमेंट मिलेगा, सीखने को मिलेगा, और साथ साथ आप प्रिपरेशन भी कर सकते हो। मुझे नहीं लगता जब आप लोग अप्रेंटिसशिप करते हो तो वहाँ पे बहुत लंबी ड्यूटी होती है, मिनिमम सिक्स टू एट आवर की होती होगी, तो वो ठीक है, सही है। तो एक अच्छी चीज़ है, अपॉर्चुनिटी है, आप फ़ायदा उठा सकते हो। मुझे लगा कि अपने जो स्टूडेंट्स हैं उनको ये इन्फॉर्मेशन देनी चाहिए, इसलिए मैंने ये वीडियो आप लोगों के लिए बनाई है। वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा यार। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके रखो, क्योंकि सिविल इंजीनियर्स के लिए बहुत सारा कंटेंट यहाँ पर आप लोग के लिए अवेलेबल है। तो thank you so much guys for watching this video.